दोस्तों Google Workspace जिसके जरीए आप ना केवल अपने वेबसाइट बना सकते हो without hosting, AMC, design charges, आप एक email भी पाते हो without any extra cost जो होता है आपका business email, other than that बहुत सारे इसमें tools या फिर जो apps अवेलेबल होता है उसके जरीए आप IT features या फिर वो सारे चीज़ online कर सकते हो जो बड़ा बड़ा companies कर सकता है at 124 rupees per month only लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे लोग अभी तक ये use नहीं कर रहा है उसके पीछे बस एक reason है कि उनके पास कोई computer या फिर laptop नहीं है अगर बस आपके पास एक smartphone है और कोई laptop या फिर mobile नहीं है तो भी आप कैसे Google Workspace को इस्तिमाल कर सकते हो वो मैं दिखाने जा रहा हूं इस series में Hello and welcome to ways to online मेरा नाम है SK और आपको स्वागत है एक नए टाइप के वीडियोज में Google Workspace के उपर जहांपे मैं सारे वीडियोज ऐसे वर्टिकल मोड में record करूंगा Google Workspace के सारे features जब मैं करूंगा mobile phone में and then उसको upload करूंगा इससे क्या होगा आपको पता चल जाएगा कितना compatible है Google Workspace mobile phone में और क्या-क्या आप कर सकते हो क्या-क्या आप नहीं कर सकते हो नहीं कर सकते हो मैंने इसलिए बोला क्यूंकि आज के डेट में यह शुरू करने जा रहा हूँ मुझे भी पता नहीं है कि कौन सा-कौन सा features Google Workspace के mobile phone में हम लोग नहीं कर पाते हैं सो वो भी आपको पता चल जाएगा और इन सब चीजों को इस्तेमाल करके आप एक informed decision ले पाओगे और हो सकता है यह encourage करें आपको Google Workspace यूज करने में तो Google Workspace अगर अभी तक अपने subscribe नहीं किया है तो मेरे बाकी सारे videos जो है वो देख लेजिए और यह तो आपको मिलता रहेगा ही रहेगा so thank you for watching this video subscribe our channel if you have not yet subscribed and share this video with your friend and family who has some business or maybe a profession but manages a team so उनको भी आप यह शेर कर सकते हो this will definitely benefit them so thank you for watching this जाने से पहले as always if there is will there is ways to online thank you for watching see you in next one take care bye bye